नमस्कार हिंदुस्तान। इंटरनेशनल business में, विदेश व्यापार में रिटेल मार्केट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब तक आपने जितने भी वीडियोस देखे होंगे उन सब में एक चीज जो कॉमन थी वो ये थी कि विदेश व्यापार में पैसा तो बहुत है, आपके प्रोडक्ट का मार्जिन भी बहुत है, लेकिन वो सबसे ज्यादा मार्जिन है रिटेल मार्केट में। जी हां दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप टू स्टेप बताऊंगा कि किस तरीके से आप किसी भी देश के रिटेल मार्केट के अंदर अपने प्रोडक्ट को सेल कर सकते हो। तो वीडियो को अंत तक देखना है ताकि आप भी अपने प्रोडक्ट को इंटरनेशनल मार्केट में यानी किसी भी देश के डायरेक्ट कस्टमर को नॉक कर सकते हो अपने प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग। सो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार हिंदुस्तान, मैं Chetan Kumar Verma, international business consultant, Exim business advisor YouTube channel पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब तक जितने हमने वीडियोस बनाए हैं जो प्राइस कैलकुलेशन के अकॉर्डिंग या मार्केट के अकॉर्डिंग जो वीडियोस बनाए थे, उनमें एक जो कॉमन फैक्टर था वो था रिटेल मार्केट। रिटेल मार्केट यानी जो प्रोडक्ट आपको इंडिया के अंदर डेढ़ सौ रुपए किलो तक मिल रहा है और जो एक्सपोर्ट भी 200, 250, 300 तक हो रहा है, वही प्रोडक्ट वहां के रिटेल मार्केट में 1500 से 2000 रुपए तक बिक रहा है। ये वीडियोज हमने भी बनाए थे और इसके ऊपर काफी कुछ क्वेश्चंस थे कि वो रिटेल मार्केट है, रिटेल मार्केट के अंदर तो भाव होगा ही, आप होलसेल का बताइए। तो आज मैं आपको एक डायरेक्ट वे बता रहा हूं जिससे आप डायरेक्टली किसी भी देश के रिटेल मार्केट के अंदर आप अपने प्रोडक्ट को बेच सकते हो। जी हां दोस्तों, ये वे है वेबसाइट। इससे पहले वेबसाइट के रिगार्डिंग काफी वीडियोज बनाए जा चुके हैं और उनमें बताया जा चुका है कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की वेबसाइट के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए अपनी वेबसाइट में ताकि वो एक ऑथेंटिकेटेड लगे इंटरनेशनल बायर को। यहां पे रिटेल मार्केट में आपको एंट्री पॉइंट के ऊपर जो वेबसाइट लगती है वो लगती है e commerce website. E commerce website मतलब इसे आप सिंगल वेंडर के तौर पे ही आपको लेके जाना है। जैसे अमेजोन, ईबे, अलीबाबा, अली एक्सप्रेस, ये जो वेबसाइटें हैं ये मल्टी वेंडर वेबसाइट होती है। स्टार्टिंग में आप लोगों को नॉलेज उतना नहीं हो पाता है, उतना मैनेजमेंट नहीं होता है, इसलिए जो सबसे पहले जरूरत है वो जरूरत है अपने business के लिए अपनी वेबसाइट की ट्रस्ट वैल्यू क्रिएट करना।
इंटरनेशनल business में जब भी आप किसी प्रोडक्ट को लेके जाते हो, उसकी क्वालिटी एश्योरेंस की बात होती है, उसकी पैकेजिंग की बात होती है, उसको किस तरीके से आपने प्रोक्योर किया है, किस तरीके से उसको प्रोसेस किया है, ये सारी जो चीजें हैं, ये जो इंफॉर्मेशन है, ये एक प्रोडक्ट से रिलेटेड होती है और ये इंफॉर्मेशन आप अपनी वेबसाइट के थ्रू अपने बायर के सामने ला सकते हो। इसके पहले भी हमने दो वीडियोस बनाए थे, एक था five important changes in your website और दूसरा था आठ वो बदलाव जो आपकी वेबसाइट को गूगल के अकॉर्डिंग इंटरनेशनल मार्केट में दिखाते हैं। अगर आप नए हो तो प्लेलिस्ट के अंदर वो वीडियोज अवेलेबल हैं जो आपको देखने चाहिए, क्योंकि अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट शुरू करना चाहते हो, अगर आप विदेश व्यापार में जाना चाहते हो तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एक वेबसाइट जो होती है वो सिर्फ ऑनलाइन पेजेस नहीं होते हैं दोस्तों, वो होता है आपका वर्चुअल ऑफिस। आप उसे बैक ऑफिस बता सकते हो, क्योंकि आपका बायर फिजिकली आपसे मिले ना मिले, वो आपकी वेबसाइट को Visit करेगा और आप उस वेबसाइट Visit को एक फिजिकल Visit मान सकते हो। अगर आपकी वेबसाइट उतनी स्टैंडर्ड प्रोसेस पे, उतनी ऑप्टिमाइजेशन पे रही तो वो बायर के दिल, दिमाग और मन के अंदर एक अश्योरेंस क्रिएट करेगी कि ये वेबसाइट एक, आप बोल सकते हो कि ट्रस्ट लेवल के ऊपर दिख रही है, और वो उसी बेसिस के ऊपर फिर आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेगा। तो यहां पे आप जिस कैटेगरी के अंदर एक्सपोर्ट शुरू करना चाहते हो, स्टार्टिंग में आप उसी कैटेगरीज के प्रोडक्ट लगा सकते हो और आप किसी एक कंट्री को टारगेट कीजिए। एक कंट्री को टारगेट करने का रीजन ये है क्योंकि अभी तक आपको ज्यादा कुछ चीजें पता नहीं है, तो एक स्पेसिफिक कंट्री को अगर आप टारगेट करते हो, उसके अकॉर्डिंग डिजिटल Marketing करते हो और अपने वेबसाइट का जो एसईओ है वो उसी के अकॉर्डिंग अगर आप प्रिपेयर करवाते हो तो यकीन मानिए बहुत जल्दी आपकी वेबसाइट पे उस कंट्री के विजिटर आना शुरू हो जाएंगे। It's all about online availability. जितना आपकी वेबसाइट उस देश के अंदर आप ऑनलाइन अवेलेबल करवा पाओगे, चाहे वो ऑर्गेनिक एडवर्टाइजमेंट हो या फिर पेड एडवर्टाइजमेंट हो, चाहे ऑर्गेनिक शेयर हो या फिर पेड शेयर हो, लेकिन उसी से एक जो फॉर्मेशन आप बोल सकते हो आपकी वेबसाइट पे जो विजिटर फॉर्मेशन आएगा वो आपको डायरेक्ट वहां के रिटेल मार्केट में एंटर करवा देगा। और एक बार अगर आप रिटेल मार्केट में एंटर हो गए तो आपकी वेबसाइट की और आपके ब्रांड की वैल्यू दोनों बनना शुरू हो जाएगी और उसके बाद में आप अपनी तरफ से और प्रोडक्ट्स और सर्विसेज या और किसी वेंडर को अपने साथ में लेके ये काम कर सकते हो। अब बहुत सारे लोगों को यह भी लगेगा कि यार इसमें तो टाइम लगेगा, इसमें मेरे को इतना टेक्निकली नॉलेज नहीं है, मैं कैसे करूंगा। दोस्तों वेबसाइट सबसे पहले आपको वेबसाइट ही डेवलप करनी होगी। एक इंटरनेशनल business के लिए किस तरीके की वेबसाइट होनी चाहिए, क्या उसकी कॉस्टिंग होती है, और क्या-क्या अगर आपके पास में है तो क्या उसमें बदलाव होने चाहिए। ऑन स्क्रीन जो नंबर दिख रहे हैं उस पर कॉल कीजिए, यहां से आपको सारी जो इंफॉर्मेशन है वो मिल जाएगी। अगर आपको वेबसाइट बनवानी भी हो तो यहीं से आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो अगर आप नए हो और आप डर रहे हो उस चीज के लिए कि यार वेबसाइट हो गई अब इसके आगे क्या करना है, आपको एसईओ, डिजिटल Marketing, ये चीजें जो हैं आप एक प्रोफेशनल के थ्रू भी कर सकते हो, या फिर जो डिजिटल Marketing के ऊपर भी हम लोगों ने वीडियो बनाए हैं कि किस तरीके से आप अपना सोशल मीडिया स्ट्रक्चर बना के अपनी पिंक कर सकते हो। लेकिन इसका सेकंड जो इजीएस्ट वे है वो ये है कि जिस तरीके से आप स्टार्टअप हो और आप कोशिश कर रहे हो उस देश के बाजार में रिटेल मार्केट में डायरेक्ट ग्राहक तक पहुंचने की, वैसे ही हो सकता है वहां पे भी वो लोग हो, स्टार्टअप्स हो जो इस कोशिश में लगे हुए हो, तो आपको सिर्फ उनके साथ में कोलैबोरेट करना है कि यहां पे इंडिया से हमारा है, वहां पे आपका है, एक आप जॉइंट वेंचर टाइप में वर्किंग कर सकते हो और उसके थ्रू आप अपने business को रन कर सकते हो। दोस्तों ये फॉर्मूला बहुत कारगर साबित होता है और ऐसे बहुत सारे मार्केट में आपको जो मिलते हैं कि ये देखिए हमारी ये कंपनी है या हमारा ये स्टेक होल्डर है, हमारा पार्टनर है जो यहां पे है, आप यकीन मानिए यही सेम सिस्टम होता है। इसके अलावा कोई सिस्टम रिटेल मार्केट के लिए, क्योंकि डायरेक्टली वहां पे कंपनी रजिस्टर्ड करना और उसके ऊपर खर्चा करना, उससे बेहतर है कि आप स्टार्टिंग में ही एक प्रोफेशनल लेवल की एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनवाइए, ताकि आप उसके थ्रू, फैसिलिटी के थ्रू आप डायरेक्टली इंटरनेशनल मार्केट में पिंच कर सके। दोस्तों ड्रॉप शिपिंग और ई कॉमर्स दोनों अलग-अलग चीजें होती है। ड्रॉप शिपिंग के ऊपर भी हमने वीडियोस बनाए हुए हैं जो आप देख सकते हो। ई कॉमर्स आपके business को रिप्रेजेंट करता है, ड्रॉप शिपिंग किसी और business को रिप्रेजेंट करता है। किसी और के प्रोडक्ट्स के साथ में आप जाते हो तो यहां पे आपके पास में प्रोडक्ट्स रेंज बढ़ती है, लेकिन वो जो ट्रस्ट लेवल होता है वो ड्रॉप शिपिंग वेबसाइट ओनर का होता है, ना कि आपका। जब आप अपनी वेबसाइट के थ्रू इंटरनेशनल मार्केट में या किसी भी मार्केट में अप्रोच करते हो तो जिस क्लाइंट को एक बार आपसे सर्विस मिल गई वो क्लाइंट आपको अप्रोच करेगा, शेयर करेगा दूसरों के साथ में, और यहां से आपका भी एक वैल्यूएबल कस्टमर लेवल जो है वो बनना शुरू हो जाएगा। दोस्तों वेबसाइट सिर्फ चार या पांच पेज ऑनलाइन टांग देने से नहीं होता है। बहुत सारे लोग वो कहते हैं कि साहब ये वेबसाइट देखिए हमारी, और उन वेबसाइटों पे ना एसएसएल होता है ना कोई स्टैंडर्ड फॉर्मेशन होता है, इवन गूगल के अकॉर्डिंग जो उनको सिस्टम चाहिए वो कुछ भी अवेलेबल नहीं होता।
और फिर भी वो ये मानते हैं कि इस वेबसाइट से हमें business मिलना चाहिए। मैं आपको सही बता रहा हूं, वो चीज पॉसिबल नहीं है। अगर आप इस चीज के लिए प्लान आउट कर रहे हो तो सीरियसली आपको, क्योंकि ये जो आप करोगे वेबसाइट क्रिएशन, ये एक ही बार का काम है। एक बार अच्छी वेबसाइट बन गई, आपकी प्रोफेशनल वेबसाइट बन गई, उसके बाद में डायरेक्टली सिर्फ आपको इंटरनेशनल मार्केट में पिंच करना है। आपको वेबसाइट पे से ज्यादा अपने business पे ध्यान देना है, क्योंकि जब आप business पे ध्यान दोगे तो वेबसाइट का इंपॉर्टेंस अपने आप बढ़ते चला जाएगा। और एक बार अच्छा विजिटर्स आना शुरू हो गए तो आपकी वेबसाइट का ट्रस्ट लेवल जो है वो अच्छा हो जाएगा। फिर वेंडर्स हो, इन्वेस्टर्स हो, वो अपने आप आपके पास में अप्रोच करना शुरू कर देंगे। यहां पे दो चीजें जो इंपॉर्टेंट हैं वो है आपकी खुद का एक ट्रस्ट सील बनाना, क्योंकि जिस दिन आपका खुद का, आपके ब्रांड का एक ट्रस्ट लेवल क्रिएट हो जाता है दोस्तों, उस दिन आप मान लीजिए कि कोई भी देश हो, जिस देश में आपने ये शुरुआत की थी उस देश के अंदर आपने अपना एक खुद का रिटेल मार्केट बना लिया है। और जिस दिन ये रिटेल मार्केट बन जाता है उस दिन आपके ब्रांड की, आपके business का वैल्यू जो है वो ऑटोमेटिकली हाइक हो जाता है। दोस्तों रिटेल मार्केट में प्रॉफिट मार्जिन बहुत है, रिटेल मार्केट में अप्रोचेज भी बहुत हैं, स्टार्टिंग में बहुत सारे हर्डल्स भी आएंगे, स्टार्टिंग में लॉजिस्टिक का पार्ट भी आपको भारी लगेगा, लेकिन एक बार जब रोल आउट होना शुरू हो जाता है तो यही लॉजिस्टिक बहुत लोअर रेट के ऊपर आपको मिलने लग जाता है। और वैसे भी अगर अभी भी आप कॉर्पोरेट टाई अप करते हो, चाहे वो फेडेक्स हो, डीएचएल हो, तो आप यकीन मानिए आपको 50 टू 60% का डिफरेंस मिलेगा ऑन काउंटर और कॉर्पोरेट टाई अप के अंदर। तो यहां पे अगर आपका वॉल्यूम और लॉजिस्टिक में बढ़ेगा, डीएचएल जैसी कंपनियां जो वो ई कॉम जैसी सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाती हैं, जहां पे उनका फ्राइट चार्जेस जो है वो इनसे डिफरेंट होता है। तो काम करना पड़ेगा, डेडिकेशन से करना पड़ेगा, आप लोगों को खुद को भी तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपकी तैयारी अधूरी है तो आप इस वेबसाइट को कहां लेके जाना चाहते हो, क्योंकि आप इसके लिए पाथ फाइंडर हो। जहां आप इसे लेके जाओगे, ये वेबसाइट नहीं है, ये आपका वो आप बोल सकते हो जिसे हम परछाई बोलते हैं कि जितना तैयार, जितना डेडिकेशन से आप खुद का डेवलप, खुद को डेवलप करोगे, उतने ही प्रयास के साथ में आपकी वेबसाइट भी डेवलप होती जाएगी। तो जिन लोगों को भी वेबसाइट के बारे में कुछ ज्यादा जानकारी चाहिए या बनवाना चाहते हैं, ऑन स्क्रीन जो नंबर है उन पे कॉल कीजिए दोस्तों। ये एक मौका है दोस्तों, ये एक टाइम है, जितना हम लोग यहां पे प्रयास कर रहे हैं, एक बार इंटरनेशनल के लिए भी आपको प्रयास जरूर करना चाहिए। मिलते हैं नए एक नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक खुद को अपग्रेड करते रहिए, खुद की स्किल को डेवलप करते रहिए, क्योंकि स्किल डेवलपमेंट आपकी वो कमाई है जो कोई भी आपसे नहीं ले सकता, और उसके बेस के ऊपर आप अपनी पूरी लाइफ को आगे लेके जा सकते हो। जय हिंद, जय भारत।